Potential energy in an external field. एक एक्सटर्नल electric field में हम किन्हीं चार्जेस की Potential energy पर डिस्कशन करने जा रहे हैं। देखो, मान लीजिए कि एक एक्सटर्नल electric field है, एक एक्सटर्नल electric field है और इस एक्सटर्नल electric field में इसकी वैल्यू मान लीजिए मैंने ई ले ली और उसमें कोई से भी दो चार्ज रखे हुए हैं Q1 and Q2, okay, and in charges का जो पोजीशन वेक्टर है वो अगर मैं देखता हूँ, मान लीजिए मैं यहाँ पे ओरिजिन मान लेता हूँ, let us this is origin, और इसका जो पोजीशन वेक्टर है वो आर वन वेक्टर है एंड इसका पोजीशन वेक्टर are to vector है, और ये दोनों चार्जेस इस तरह से किसी एक्सटर्नल electric field में रखे हुए हैं और मुझे इस पूरे सिस्टम का Potential energy find out करना है। तो देखो मैं कैसे करता हूँ। देखो, एक Potential energy तो Q1 और Q2 के बीच की इंटरेक्शनल Potential energy होगी, जिसको मैं K Q1 Q2 upon इनके बीच का जो डिस्टेंस है, लेट अस इनके बीच का डिस्टेंस आर वन टू है, तो ये इनके बीच का डिस्टेंस है, तो K Q one Q two upon R one two, ये इनकी इंटरेक्शन Potential energy हो जाएगी। बट मुझे इसको एक्सटर्नल electric field में इनकी Potential energy find out करनी है। तो देखो, सबसे पहले मैं कुछ अजम्पशंस करता हूँ। अजम्पशन ऐसे हैं कि let V one is the potential at, मान लीजिए इस पॉइंट को ए बोल देता हूँ, इस पॉइंट को बी बोल देता हूँ, potential at point A due to external electric field E. ये जो एक्सटर्नल electric field E लगाया है ना, इसके कारण ये जो पॉइंट ए है, यहाँ पर जो पोटेंशियल है लेट अस वो कितना है, वी वन है, and V two is the potential at point B due to external electric field E. इसके कारण जो एक्सटर्नल electric field के कारण जो यहाँ पे पोटेंशियल है वो कितना है, वी टू है। अब देखो यार, मेरे को Potential energy find out करनी है तो मुझे क्या करना होगा। मैंने, मैं ऐसे मान लेता हूँ कि यार यहाँ पे पहले कुछ नहीं था, ओके, और मैं सबसे पहले इस लोकेशन के ऊपर चार्ज Q1 को लेकर आया हूँ। पहले कुछ नहीं था यहाँ पर, और ये जो लोकेशन ए है, मैं चार्ज Q1 को लेकर आ रहा हूँ इन्फिनिटी से। तो इन्फिनिटी से जब मैं इसको लेकर आऊँगा तो जो मेरे को वर्क करना पड़ेगा, मैं सबसे पहले वो मैं वर्क कैलकुलेट करूँगा, ये जीरो जीरो। Then फिर मैं क्या करूँगा, पॉइंट बी पर एक दूसरे चार्ज Q2 को लेकर आऊँगा इन्फिनिटी से, तो उसके लिए वर्क डन फाइंड आउट करूँगा। जब ये दोनों वर्क डन जोड़ दूँगा तो ये वर्क डन ही Potential energy की फॉर्म में स्टोर होगा, ओके। तो मैं एक एक स्टेप करके स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहली स्टेप, पहली स्टेप ये है, ये जो आपका एक्सटर्नल electric field है ये ओरिजिन है, और यहाँ पर जो पॉइंट ए है इसका पोजीशन वेक्टर आर वन वेक्टर था, एंड यहाँ पर पोटेंशियल वी वन था। मैं यहाँ पर चार्ज क्यू वन को इन्फिनिटी से लेकर आ रहा हूँ। सो मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि work done in bringing work done in bringing the charge Q1 from infinity to R1 यहाँ से यहाँ तक लाने में जो उसको वर्क करना पड़ा वो लेट अज़्यूम कितना है? W1 है। एंड इसकी वैल्यू हो जाएगी वर्क is equals to होता है जिस भी चार्ज को लेकर आ रहे हैं वो और उस पॉइंट का पोटेंशियल। तो this is the first step, इतना वर्क हुआ। ओके, अब मैं इसको लेकर आ चुका था, अब मेरा यहाँ पर Q1 आ चुका था और इसका पोजीशन वेक्टर यहाँ से R1 vector था। एंड अब मैं पॉइंट बी पर, ये वाला जो पॉइंट बी है, यहाँ पर एक Q2 को लेकर आ रहा हूँ इन्फिनिटी से, तो मुझे कितना वर्क करना पड़ेगा? W2 is the work done to bring Q2 from infinity to point B. अब देखो यहाँ पे जब मैं लेकर आता हूँ ना तो मुझे एक्चुअली दो वर्क करने पड़ते हैं। एक तो वर्क करना पड़ता है work done against electric field, जो मेरा electric field है उसके अगेंस्ट में कितना वर्क करना पड़ा, और जो दूसरा वर्क होगा वो होगा work done against field of Q1। देखो यार यहाँ पर जब मैं लेकर आ रहा हूँ इसको तो एक तो एक्सटर्नल field का जो एक्सटर्नल field है उसके अगेंस्ट मेरे को वर्क करना पड़ेगा, और अब मैंने यहाँ पे लाके Q1 को रख दिया तो यार Q1 का भी तो एक field जनरेट हो गया, तो दोनों के अगेंस्ट में जो वर्क होगा वो मेरे को कैलकुलेट करना पड़ेगा। अब देखो ये वर्क मैं कैसे कैलकुलेट करता हूँ। तो पहले तो मैं लेकर आ रहा हूँ electric field के अगेंस्ट में वर्क, तो Q2 को लेकर आ रहा हूँ और उस electric field का जो पोटेंशियल था इस पॉइंट पे वो कितना था, V2, and plus Q1 के अगेंस्ट मेरे को अगर वर्क निकालना हो तो अभी जो डिस्टेंस है इस डिस्टेंस को अगर मैं R12 लिख देता हूँ तो इन दोनों की जो इंटरेक्शन Potential energy है उसकी वैल्यू यहाँ पे लिख दी जाएगी। So this is K Q one Q two upon R one two. ये Q1 का जो field जनरेट हुआ है उसके अगेंस्ट वर्क है, और एक्सटर्नल field का जो आ, के कारण जो field था उसके अगेंस्ट में जो मेरे को वर्क करना पड़ा वो कितना है, क्यू टू वी टू है। So now this is W two. अब अगर मैं टोटल Potential energy लिखता हूँ सिस्टम की तो मैं कुछ इस तरह से लिख सकता हूँ। तीनों के वर्क मतलब दोनों के वर्क आ गए मेरे पास। अब मैं जो टोटल वर्क होगा उस टोटल वर्क को लिख रहा हूँ और वो टोटल वर्क ही Potential energy हो जाएगा। Potential energy of the system अगर मैं लिखता हूँ तो वो is equals to होगा the total work done in assembling the configuration. इस पूरे सिस्टम को असेंबल करने के लिए जो टोटल वर्क डन हुआ वही Potential energy की फॉर्म में स्टोर होगा। सो, पूरे सिस्टम की जो Potential energy हो जाएगी वो देखो कितनी हो जाएगी, W one plus W two. W one की जो वैल्यू थी वो क्या थी, Q one into V one. W two की वैल्यू कितनी है, Q two V two plus K Q one Q two upon R one two. तो this is the complete formula for this. यहाँ पे देखो कि एक स्टेप क्या है, ये वाला वर्क डन तो क्यू वन को लाने में वर्क है ना, और ये है क्यू टू को लाने में वर्क, जो एक्सटर्नल field के लाने में के अगेंस्ट में तो ये, और जो इंटरेक्शन जो था मतलब क्यू वन का जो field था उसके लिए उसके अगेंस्ट में ये वाला वर्क, ये टोटल Potential energy हो गई आपकी। ठीक है जी। अब जैसे ये एक कंसेप्ट हो गया, एंड इस कंसेप्ट पे बेस्ड मैं ncert का एक प्यारा सा एग्जांपल लेता हूँ जिससे ये और ज़्यादा क्लियर होगा। एग्जाम्पल नंबर 2.5 है ncert का। ये क्वेश्चन क्या कहता है, determine the electrostatic potential energy of a system consisting of two charges 7 microcoulomb and minus 2 microcoulomb with no external field. आपके पास कोई एक्सटर्नल field नहीं है, placed at the these distances respectively. तो सबसे पहले मेरे को Electrostatic Potential energy निकालनी है, तो मैं एक एक पार्ट ले रख-, लेके चल रहा हूँ। कोई एक्सटर्नल field नहीं है और मेरा जो 7 माइक्रोकुलम है वो रखा हुआ है माइनस नाइन सेंटीमीटर पर, यहाँ से मतलब ये 9 सेंटीमीटर हो गया, एंड माइनस टू माइक्रोकुलम रखा हुआ है यहाँ से 9 सेंटीमीटर पे इस तरफ। ओके, तो इसकी Potential energy लिखनी है। Electrostatic Potential energy अगर आपको सिस्टम की लिखनी हो तो सिंपली इसका वैल्यू हो जाएगा K Q one Q two upon R. K का वैल्यू है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, जो क्यू वन है वो है सेवन माइक्रोकुलम एंड जो क्यू टू है वो है माइनस टू माइक्रोकुलम। देखो यहाँ पे साइन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। एंड जो आर है वो हो गया आपका 9 सेंटीमीटर और 9 सेंटीमीटर 18 सेंटीमीटर। इस 18 सेंटीमीटर को मैंने मीटर में चेंज कर लिया एंड जब मैं इसको सॉल्व करूँगा तो मुझे आंसर मिलेगा minus zero point seven joule. ये इसका एनर्जी हो गई। अच्छा, दूसरा है, uh, how much work is required to separate the two charges infinity away from each other. दोनों को सेपरेट करने में मेरे को कितना वर्क करना पड़ेगा। तो देखो जो वर्क होता है सेपरेट करने में वो होता है U final minus U initial, क्योंकि सेपरेट करके आप इन्फिनिटी पे लेके जा रहे हो तो U final is zero and U initial जो था वो आपका minus zero point seven joule था। उनको सेपरेट करने में जो वर्क होगा वो 0.7 जूल्स का वर्क हो जाएगा। एंड लास्ट पार्ट, अब ये लास्ट वाला पार्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है जो इस टॉपिक से जुड़ा हुआ है, जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ यहाँ पे। Suppose that the same system of charges is now placed in external electric field. अब मैंने इसको एक एक्सटर्नल electric field में रख दिया जहाँ पे ए की वैल्यू इतनी है। What would the electrostatic energy of the configuration will be? उस पूरे कॉन्फ़िगरेशन की Electrostatic energy क्या होगी?
देखो यार, सबसे पहले तो मेरे को ये निकालना पड़ेगा कि इस एक्सटर्नल electric field के कारण किसी भी पोजीशन आर पे कितना पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होता है। सो, किसी भी आर डिस्टेंस पे potential minus reference point infinity पे पोटेंशियल बराबर, इसका फॉर्मूला होता है माइनस ई डी आर। तो इन्फिनिटी पे तो मैं पोटेंशियल जीरो मान लेता हूँ, तो किसी भी आर पोजीशन पे पोटेंशियल हो जाएगा माइनस ई, ये A upon R square into D R. इससे मैं ऊपर ऐसे ले गया तो आर की पावर माइनस टू हो जाएगा। जब मैं इसको इंटीग्रेट करूँगा तो आर की power minus two D R का इंटीग्रेशन हो जाएगा आर की power n plus one upon n plus one. So R की power minus one upon minus one minus one upon R minus A minus one upon R. So ये बन गया ए अपॉन आर. ओके, ये पोटेंशियल बन गया मेरे पास किसी भी लोकेशन पे। सो नाउ अगर मेरे को Potential Energy चाहिए पूरी, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था Q one into V one plus Q two into V two plus K Q one Q two upon इन दोनों के बीच का डिस्टेंस। जो क्यू वन चार्ज है मेरा, पहला वाला चार्ज, उसकी वैल्यू कितनी है, सेवन माइक्रोकुलम। एंड जो पोटेंशियल लिखूंगा वो क्या लिखूंगा, ए अपॉन आर। एंड उसका जो डिस्टेंस था, है ना, इसका जो डिस्टेंस मैंने आपको बताया था ये वो कितना था यहाँ से, नाइन सेंटीमीटर। तो इस डिस्टेंस को मैं लिख देता हूँ यहाँ पे नाइन सेंटीमीटर। नाइन सेंटीमीटर को मैं zero point zero nine metre लिख सकता हूँ। जो दूसरा चार्ज है वो है माइनस टू माइक्रोकुलम एंड उसकी डिस्टेंस भी पॉजिटिव के अंदर zero point zero nine metre है। Plus K Q one Q two upon R two, ये जो वैल्यू आई थी मेरे पास में ये minus zero point seven joule आई थी। और उसको सॉल्व कर लेंगे, this is seven microcoulomb. And जो ए है वो मुझे इस क्वेश्चन में गिवन है। देखो ए की जो वैल्यू है वो है नाइन इंटू टेन की पावर फाइव। ये वैल्यू मैंने यहाँ पे पुट कर दी, नाइन इंटू टेन की power five, this is nine into ten की power minus two, minus two into ten की power minus six, nine into ten की power five and nine into ten की power minus two and minus zero point seven. तो ये नाइन से नाइन कैंसिल हो गया और ये आपका टेन की पावर सेवन हो जाएगा, ये सेवेंटी हो जाएगा। इसी तरह से ये ट्वेंटी हो जाएगा माइनस जीरो पॉइंट सेवन। तो आप इसको सॉल्व करोगे तो forty nine point three five joule हो जाएगा। ओके, तो ये मैंने टॉपिक भी आपको बता दिया एंड ncert का जो एग्जाम्पल था वो भी मैंने आपको करवा दिया। कोई भी प्रॉब्लम हो एक बार आप फिर से इसको देखें और समझने का प्रयास कर, प्रयास करें। Okay, thank you so much and God bless you.